एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर आते हैं इंडियन डिफेंस के प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के अपने अपडेट की हम शुरुआत करने वाले हैं DBMRH को लेकर आई एक बड़ी अपडेट से। आप सबको पता है कि भारतीय वायुसेना के लिए IMRH तो भारतीय नौसेना के लिए जो DBMRH प्रोग्राम है ये इनिशिएट किया गया है, जहां पर एडवांस हेलीकॉप्टर का निर्माण किया जाना है। और इसी क्रम में एक बड़ी रिपोर्ट सामने आई है, जहां पर कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा दो अलग अलग रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन इशू करी गई हैं, जहां पर DBMRH के जो दो नए वेरिएंट हैं इनको विकसित किए जाने की बात की गई है। जो RFI है इसमें पहले जो वेरिएंट के बारे में बात करी गई है वो एक Airborne Early Warning वेरिएंट होगा। जी हाँ, इसको Airborne Early Warning रेडार से इक्विप किया जाएगा और इसको हम DBMRH AEW के नाम से जानेंगे। और जो दूसरा वेरिएंट हमें देखने को मिलेगा वो DBMRH S variant होगा, यानी स्पेशल ऑपरेशंस वेरिएंट जो है वो हमें देखने को मिलेगा। सबसे खास बात यह है कि प्रोग्राम शुरू होने के 60 महीनों के अंतर्गत जो हेलीकॉप्टर है इसका डिज़ाइन और डेवलपमेंट पूरा करना है और जो प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ हैं इनको भी तैयार करनी है। यानी कि अगर हम इलेक्ट्रॉ Airborne Early Warning जो रेडार के साथ हमें DBMRH देखने को मिलेगा, यानी DBMRH AEW की बात करें तो इसका जो प्रोटोटाइप है ये हमें जून 2027 तक देखने को मिलेगा और जो एस वेरिएंट है ये हमें मार्च 2027 तक देखने को मिलने वाला है। अब यहाँ पर जो रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन इशू करी गई है इसमें जो इंडियन और फॉरेन वेंडर हैं दोनों के लिए ये RFI खुली होगी, लेकिन ये काम मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत किया जाएगा और इसमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम है इसको बढ़ाए जाने की बात की गई है। कहा जा रहा है कि भारतीय नौसेना से मिले फीडबैक के आधार पर ये जो एडवांस हेलीकॉप्टर्स हैं इनका निर्माण किया जा रहा है। हालांकि आपको बता दें कि इन हेलीकॉप्टर्स को जो वेपन्स हैं इनसे भी इक्विप किया जाएगा। हालांकि इसको लेकर जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत सारी सामने रखी गई है, लेकिन इस शॉर्ट वीडियो में उनको बता पाना मुश्किल है, तो उसे किसी और वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। एक तरफ जहां DBMRH को लेकर काम शुरू है तो IMRH भी युद्ध स्तर पर आगे बढ़ रहा है। इसमें कुछ डिजाइन रिफाइनमेंट हुई है जिनके बारे में आप एरो इंडिया 2025 में काफी गहनता से देख पाएंगे। हमारी अगली बड़ी अपडेट हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से आई है। आप सबको पता है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बहुत जल्दी जो सुपर सुखोई प्रोग्राम है उसमें इंगेज होने वाली है और उससे पहले HAL से एक बड़ी गुड न्यूज़ सामने आई है, जहां पर HAL की तरफ से कहा गया है कि वो अपने Nashik Plant को एक बार फिर से रिवाइव करने वाले हैं, जहां पर 12 की संख्या में जो एडिशनल Su-30MKI फाइटर एयरक्राफ्ट हैं जो कि Indian Air force के लिए खरीदे गए हैं 1.3 बिलियन डॉलर्स की डील में, जो कि सितंबर 2023 में फाइनलाइज करी गई थी, उसकी मैन्युफैक्चरिंग को यह शुरू करेंगे। और इसी क्रम में HAL की तरफ से कहा गया है कि उनका फिलहाल उद्देश्य ये है कि भारतीय वायुसेना ने अलग-अलग जो हादसों में Su-30MKI गंवाए हैं उनकी यहाँ पर जो रिप्लेसमेंट है वो तैयार की जाएगी।
और बाकायदा ये जो एयरक्राफ्ट होंगे ये सुपर सुखोई स्टैंडर्ड के होने वाले हैं, यानी कि ये अपग्रेडेड वेरिएंट होंगे super Sukhoi Sukhoi thirty M K I के। लेकिन इंपॉर्टेंट बात ये नहीं है, इंपॉर्टेंट बात ये है कि I D R W की रिपोर्ट की अगर हम बात माने तो उनकी रिपोर्ट में कहा गया है कि Indian Air force को लेकर एच ए एल एक बड़े प्रपोजल की तैयारी कर रही है, जहां पर एच ए एल इस प्रयास में है कि भारतीय वायुसेना जो एडिशनल बहत्तर Sukhoi thirty M K I fighter है इनके प्रपोजल को एक्सेप्ट करे, और अगर ये एक्सेप्ट कर लिए जाते हैं तो टोटल फ्लीट सू थर्टी एम के आई की जो हो जाएगी वो 344 तक हो जाएगी। और ऐसे में दो हज़ार उनतीस से तीस तक तकरीबन चार एडिशनल स्क्वाड्रन जो है Indian Air force ऐड करने में सफल रहेगी। और ये जो एडिशनल यूनिट होने वाली है इनकी लागत तकरीबन पाँच बिलियन डॉलर्स की होने वाली है। सबसे खास बात तो यहाँ पर ये होगी कि ये अपग्रेडेड वेरिएंट होंगे सुखोई थर्टी एम के आई के, जिनकी कैपेबिलिटी मौजूदा सू थर्टी एम के आई से कहीं ज़्यादा एडवांस होने वाली है। एच ए एल का जो ऑफर है बहत्तर एडिशनल फाइटर्स का, ये बेसिकली सू थर्टी या सुपर थर्टी अपग्रेड पैकेज के साथ देखने को मिलेगा, जहां पर इसकी जो कंपैटिबिलिटी है मॉडर्न वॉरफेयर रिक्वायरमेंट में ये पूरी तरीके से बनी रहेगी। कि अपग्रेड की बात करें तो जो अपग्रेड ऑफर किए गए हैं इसमें इंडियन एसा रेडार देखने को मिलेगा, जो कि इनहेंस्ड डिटेक्शन रेंज, एक्यूरेसी और रेजिस्टेंस के साथ आएगा, जो कि जैमिंग को अवॉइड करेंगे। इसके अलावा ये अपग्रेडेड एवियोनिक्स और इंडियन सिस्टम के साथ देखने को मिलेंगे। जी हाँ, इसमें जो एडवांस एवियोनिक्स है, मिशन कंप्यूटर है, नेविगेशन सिस्टम है, ये सभी भारत में ही विकसित किए जाएंगे। और सबसे खास बात तो ये है कि इंडिजिनस वेपन इंटीग्रेशन हमें इसमें काफ़ी बड़े पैमाने पर देखने को मिलेगा। नाइन्टी परसेंट से नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा जो स्ट्राइक पैकेज है वो हमें इंडिजिनस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर कुछ रूमर्स ये भी कहते हैं कि अगर ये चीज़ें हुई तो भारतीय वायुसेना फिर यहाँ पर जो एडिशनल पावरफुल इंजन है उनको कंसीडर कर सकती है, जहां पर हमने कल की वीडियो में डिस्कस किया था A L thirty one F N के बारे में, जो कि तकरीबन एक सौ बयालीस न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है, जो कि ए एल फोर्टी वन से भी ज़्यादा है। तो जाहिर सी बात है कि अगर ये कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है तो भारत एडवांस इंजन की तरफ जरूर जाएगा, जो कि नेक्स्ट जनरेशन रिक्वायरमेंट को पूरा कर पाए। लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये कह पाना जल्दबाजी होगी कि Indian Air force इस, अ, कह सकते हैं प्रपोजल को एक्सेप्ट करेगी या नहीं। लेकिन अगर हम एनालिस्ट की बात माने तो ये मानते हैं कि अगर एम आर एफ ए आपका लेट लतीफ़ी का सामना करना करता है तो फिर जो अपग्रेडेड सू थर्टी एम के आई है इनको लेना कोई बुरी बात नहीं है, ये Indian Air force की क्षमता को ही बढ़ाएंगे। हमारी अगली बड़ी अपडेट रही है लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड को लेकर के। हाल ही में Trident Tech Private Limited, I I T Madras, Bharat Electronics Limited, R A L और बिलवा टेक्नोलॉजीज के साथ मिलकर के एक बड़ा जो टेस्ट है वो आयोजित किया गया है एल प्रचंड में, जहां पर लोकली डेवलप एट्टी एम एम के जो मल्टी मोड रॉकेट हैं इनके सक्सेसफुल टेस्ट को आयोजित किया गया है। और ये एक सिग्निफिकेंट अचीवमेंट है क्योंकि इंडिया की डिफेंस कैपेबिलिटी अब स्वदेशी तौर पर लगातार मजबूत हो रही है। पर्टिकुलरली अगर हम बात करें आर्मामेंट की तो एल सी एच हेलीकॉप्टर के लिए जो एट्टी एम एम रॉकेट है ये फिलहाल अभी और टेस्टिंग से गुजरेंगे और जब सारी चीज़ें वैलिडेट हो जाएंगी तो जो मौजूदा सेवेंटी एम एम Rockets हैं इनके साथ साथ जो 80 एम एम Rockets हैं इनको भी LCH प्रचंड फायर कर पाएगा। LCH जो कि पहले से काफ़ी वर्सेटाइल प्लेटफॉर्म है और एजाइल प्लेटफॉर्म है, ये इस समय सेवेंटी एम एम Rockets का इस्तेमाल करता है जिन्हें अडानी डिफेंस एरोस्पेस और थेल्स ग्रुप के द्वारा पार्टनरशिप में बनाया गया है। लेकिन जो अपकमिंग इंटीग्रेशन है 80 एम एम Rockets का, ये इसकी ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज़ को इन्हेंस कर देगा और ये इंडियन आर्म फोर्सेस को एक बड़ी पावर देगा कि वो इस वर्सेटाइल एरियल प्लेटफॉर्म का जो इस्तेमाल है वो और ज़्यादा अग्रेसिव वे में कर पाएंगे। रिपोर्ट्स में ये भी कहा जा रहा है कि जो 80 एम एम के रॉकेट हैं ये ज़्यादा बड़े पेलोड को कैरी करेंगे जो कि 70 एम एम के रॉकेट में होता है, जिससे कि इसकी एक्सप्लोजिव पावर काफ़ी बढ़ेगी और जो लेथैलिटी है ये भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ने वाली है। इसके अलावा जो 80 एम एम के रॉकेट हैं वो 70 एम एम रॉकेट की तुलना में ज़्यादा रेंज के साथ आएंगे और इनकी एक्यूरेसी को भी काफ़ी इंप्रूव किया गया है और सेफर डिस्टेंस से जो LCH के पायलट हैं वो एनिमी के जो टैंक्स हैं, उनके बंकर्स हैं, इन सारी चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर पाएंगे। लेकिन अभी इन्हें खुद को साबित करना होगा और इन्हें जो, अ, अभी आगे के टेस्ट हैं उनसे गुजरना होगा। आपको बता दें कि LCH प्रचंड को लेकर भारतीय थल सेना का जो भरोसा है वो देखते ही बनता है और भारतीय थल सेना ने तो कंफर्म कर दिया है कि आने वाले भविष्य में एक बड़े नंबर्स में ये जो हेलीकॉप्टर हैं ये देखने को मिलने वाले हैं, जिनसे भारतीय थल सेना की ताकत कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी और उन्हें पहले जो LCH के बैच हैं उनका इंतजार अभी से ही हो रहा है जो कि अपग्रेडेड वेरिएंट होने वाले हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं, बीते समय के साथ कई बार भारत को रशियन Tu-160 bomber के ऑफर दिए जाने की बातें सामने आई हैं और एक बार फिर से इंडियन मीडिया में ये खबरें लगातार सर्कुलेट हो रही हैं और बताया जा रहा है कि रशियन मीडिया के हवाले से कहा जा रहा है कि रशिया ने तक भारत को एक उचित संख्या में जो Tu-160 bomber है इनका प्रस्ताव दिया है। हालांकि नंबर्स को लेकर अभी कंफर्मेशन सामने नहीं आई है और किस मीडिया ने ये चीज़ें करी हैं इसको लेकर कंफर्मेशन सामने नहीं आई है, लेकिन माना जा रहा है कि जो रशिया है भारत को इंसिस्ट कर रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इंडियन डिफेंस एनालिस्ट ये मानते हैं कि अगर लिमिटेड नंबर्स में भी ये लिए गए तो इनका इस्तेमाल BrahMos, BrahMos N G, Rudram series की मिसाइल्स को लॉन्च करने के लिए किया जाएगा और एक बार जब एनिमी के रडार सिस्टम तबाह कर दिए जाएंगे तो ये मैसिव बॉम्बिंग कैंपेन को पूरा कर पाएंगे। तो वहीं एनालिस्ट का एक तबका ये भी कहता है कि फिलहाल हमारे लिए फाइटर एयरक्राफ्ट प्राथमिकता होनी चाहिए, अगर हमारे पास उचित संख्या में फाइटर एयरक्राफ्ट होते तब हम Bombers के बारे में सोच सकते थे। आपको क्या लगता है, भारत को क्या दोनों लेने चाहिए या फाइटर एयरक्राफ्ट पर प्राथमिकता रखनी चाहिए? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।